हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम लोग B pharma third semester 2020 and 21 का पेपर देखने वाले हैं। आज का जो सब्जेक्ट है वह है Pharmaceutical Organic Chemistry सेकंड। तो आज के इस वीडियो में हम लोग तीनों सेक्शन को अच्छे से कवर करेंगे। तो आज का जो लेक्चर है उसका पीडीएफ आपको यहाँ पे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं पीडीएफ को, और पीडीएफ का जो Password है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो आपको Password के लिए यहाँ पे आपको 6 डिजिट कलेक्ट करना है, इसी वीडियो में आपको मिलेगा, और उस 6 डिजिट को आपको यूज़ करना है पीडीएफ को एक्सट्रैक्ट करने के लिए। चलिए शुरू करते हैं सेक्शन ए से। और सेक्शन ए में जो पहला क्वेश्चन पूछा गया है वह है डिफाइन एरोमेटिसिटी, ठीक है। तो आपको यहाँ पे एरोमेटिसिटी के बारे में बताना है, ठीक है। और यहाँ पे आपको काफ़ी डिटेल में बताया गया है, ठीक है, एरोमेटिसिटी को। और यहाँ पे आपको एग्जाम्पल के साथ बताया गया है, क्योंकि कभी-कभी एग्जाम्पल भी लास्ट में पूछ लेता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको एग्जाम्पल भी देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पूछा गया है वाई फिनॉल इज एसिडिक। यहाँ पे पूछा जा रहा है कि फिनॉल है वो क्यों एसिडिक होता है, किस कारण से एसिडिक होता है वो आपको बताना है। तो यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं इसी कारण से आपको एसिडिक होता है, यानी ओ एच ग्रुप लगा रहता है यहाँ पे, इसी कारण से, अ, एसिडिक होता है। तो यहाँ पे आपको रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर के थ्रू बताया गया है कि किस कारण से यहाँ पे, अ, एसिडिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया वह है why P nitro aniline is less basic than aniline. यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है why P nitro aniline is less basic than aniline, ठीक है। तो यहाँ पे एनिलीन जो होता है वो पी नाइट्रो एनिलीन से लेस बेसिक होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको काफ़ी डिटेल में दिया गया है, तो आप यहाँ से देख सकते हैं कि किस कारण से यहाँ पे बेसिक होता है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें है वह है write the definition of R M value, ठीक है। देखिए जितने भी आपके सिलेबस में वैल्यू है सभी को आप डेफिनेटली कर लीजिए, क्योंकि आपको 2 नंबर में क्वेश्चन डेफिनेटली एक, एक दो आ ही जाता है, ठीक है। कभी-कभी तो 3 भी पूछ लिया जाता है, 2023 में आपको 3 पूछा गया था, ठीक है। तो यहाँ पे, अ, वैल्यू वाला क्वेश्चन तो डेफिनेटली करके जाना है, ऑल एंड फैट वाला क्वेश्चन डेफिनेटली करके जाना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको, अ, तो यहाँ पे आपको आर एम वैल्यू का देखने को मिल जाएगा कि आर एम वैल्यू क्या होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है discuss the difference between dry and non dry oil with example, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ड्राई ऑयल और नॉन ड्राई ऑयल का यहाँ पे एग्जाम्पल भी बताना है, ठीक है, और उसे एक्सप्लेन भी करना है। तो यहाँ पे आपको काफ़ी डिटेल में एक्सप्लेन किया गया है, ठीक है, एग्जाम्पल के साथ में। तो यहाँ पे आप एग्जाम्पल देख सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आपको भी एक्सप्लेन करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें पूछा गया वह है what do you understand by angle strain, ठीक है। तो एंगल स्ट्रेन क्या होते हैं, ठीक है, तो उसके बारे में आपको बताना होता है, ठीक है। तो एंगल स्ट्रेन जो होता है उसके बारे में आपको बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें है write the difference configuration of ethane, ठीक है।
तो यहाँ पे आपको डिफरेंट कन्फर्मेशन ऑफ इथेन के बारे में बताना है, जो कि यहाँ पे आपको डिफरेंट कन्फर्मेशन यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। इथेन है यहाँ पे, जस्ट सपोज कर लीजिए इथेन है, ठीक है। उसके बाद से स्टेगर्ड और इक्लिप्स का यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। और बीच का जो इंटरमीडिएट होता है स्क्रू, उसके बारे में ही यहाँ पे दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया हुआ है illustrate the principle of saponification value, ठीक है। तो यहाँ पे आपको प्रिंसिपल बताना है सेपोनिफिकेशन वैल्यू का, ठीक है, जो कि यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा सेपोनिफिकेशन वैल्यू। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रिंसिपल ऑफ सेपोनिफिकेशन वैल्यू। देखिए मैं आपको बार बार ये बोल रहा हूँ कि वैल्यू वाले जितने भी क्वेश्चन हैं वो आप कर लीजिए, जैसे R M value, iodine value, acid value, ठीक है। तो ये सब क्वेश्चन कर लीजिए, ऐसे क्वेश्चन है काफ़ी ज़्यादा, ठीक है, तो उसे आप कर लीजिए, ठीक है, सिलेबस में पड़े हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है predict the structure and medicinal use of DDT and naphthalene, ठीक है। नेफ्थलीन तो आपको डेफिनेटली करके ही जाना है, इसका हावर्ड सिंथेसिस वगैरह भी आप कर लीजिए, ठीक है। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये कभी-कभी दोनों अलग-अलग करके पूछ लेता है दो नंबर में, ठीक है। तो यहाँ पे एक ही पूछा है तो आपको यहाँ पे स्ट्रक्चर बताना है, ठीक है, और मेडिसिनल यूज ये आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, ठीक है। और आपको नेफ्थलीन का भी यहाँ पे स्ट्रक्चर और यहाँ पे मेडिसिनल यूज देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है व्हाट इज़ बनाना बॉन्डिंग, ठीक है। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि कई बार इसे भी पूछ लिया जाता है, ठीक है, तो इसे भी आप डेफिनेटली करके जाएं। तो बनाना बॉन्ड क्या होता है उसके बारे में आपको बताना है। तो हमारा जो सेक्शन ए है वो कंप्लीट होता है। अब चलिए हम लोग चलते हैं सेक्शन बी के तरफ, और सेक्शन बी में जो पहला क्वेश्चन पूछा गया है वह है explain the method of preparation and chemical reaction of phenol, ठीक है। तो यहाँ पे आपको मेथड ऑफ प्रिपरेशन बताना है फिनॉल का, ठीक है। उसके बाद से केमिकल रिएक्शन बताना है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे मेथड बताया गया है, काफ़ी डिटेल में मेथड बताया गया है, तो आपको डिटेल में लिखना है क्योंकि दस मार्क्स का है, ठीक है। तो ये उसके बाद से आपको केमिकल प्रॉपर्टी यहाँ पे बताया गया है, ठीक है। तो केमिकल प्रॉपर्टी में एटलीस्ट आपको दो से तीन तो लिखना ही है, ठीक है। तो यहाँ पे काफ़ी डिटेल में ज़्यादा लिखा हुआ है तो आप तीन लिख सकते हैं, ठीक है। कोई छोटा-छोटा देख लीजिए, दो तीन हो जाए, ठीक है। लेकिन इतना ध्यान रखिए कि हावर्ड सिंथेसिस सबका याद करना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है discuss in detail about method of preparation and chemical reaction of naphthalene, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए नेफ्थलीन, मैं वहाँ पे ऊपर क्वेश्चन डिस्कस कर रहा था तो मैं आपको हाईलाइट भी कराया था कि नेफ्थलीन का सब कुछ आपको याद होना चाहिए, क्योंकि आपको नेफ्थलीन से काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आते हैं। सात नंबर में, दस नंबर में तो यहाँ पे पूछा भी गया और दो नंबर में भी पूछा गया। तो अगर आप नेफ्थलीन अगर करके जाते अच्छे तरह से तो आपको ऐसे ही बारह नंबर रखा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको नेफ्थलीन का प्रिपरेशन, ठीक है, उसके बाद से आपको यहाँ पे केमिकल रिएक्शन, ठीक है, तो यहाँ पे आपको प्रिपरेशन देखने को मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद से आपको यहाँ पे केमिकल रिएक्शन देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो केमिकल रिएक्शन भी जैसे आपको लिखा गया वैसे ही आपको लिखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है write in detail about method preparation and chemical reaction of cycloalkane, ठीक है। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि कई बार ये पूछ लिया जाता है, ठीक है, और काफ़ी बार ही पूछा जाता है, ठीक है। तो आपको साइक्लोएल्केन का आपको मेथड ऑफ प्रिपरेशन और केमिकल रिएक्शन बताना है, ठीक है।
तो यहाँ पे आपको मेथड ऑफ प्रिपरेशन देखने को मिल जाएगा पहले, और थोड़ा नीचे जाएंगे तो आपको केमिकल रिएक्शन यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, ठीक है, केमिकल रिएक्शन, ठीक है। और यहाँ पे केमिकल रिएक्शन में भी काफ़ी डिटेल में लिखा गया है कि आप समझ सके उस हिसाब से लिखा गया है, तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए बढ़ते हैं सेक्शन सी की तरफ, और सेक्शन सी में जो पहला क्वेश्चन पूछा गया है वह है explain the effect of substitution on reactivity orientation of mono substitution benzene compound toward electrophilic substitution reaction, ठीक है। तो यहाँ पे आपको इफेक्ट ऑफ सब्स्टिट्यूशन बताना है ऑन ओरिएंटेशन, ठीक है, of mono substitution benzene compound, ठीक है, टुवर्ड इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा effect of substitution on orientation. यहाँ पे ओरिएंटेशन काफ़ी डिटेल में लिखा गया है क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी कई बार पूछ लिया जाता है, तो आपको डेफिनेटली इसे करके जाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है राइट अबाउट सिंथेटिक और analytic and other evidence in derivation of benzene, ठीक है। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है, तो आपको डेफिनेटली इसे भी तैयार करना है क्योंकि ये भी स्टार मार्क्स में आते हैं क्वेश्चन, ठीक है। तो यहाँ पे आपको सिंथेसिस, ठीक है, और एनालिटिकल्स एंड अदर एविडेंस जो है in derivation of structure of benzene में, तो उससे आपको बताना है, ठीक है। तो यहाँ पे काफ़ी डिटेल में आपको लिखा गया है, इसे आपको डेफिनेटली तैयार करके जाना है, ठीक है। काफ़ी इजी लैंग्वेज में है तो आप इसे तैयार कर सकते हैं, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, और नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें पूछा गया है discuss the basicity of amine, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको बेसिसिटी ऑफ अमाइन को डिस्कस करना है, जो कि यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, and effect of substitution on basicity of amine, ठीक है। तो यहाँ पे आपको effect of substitution on basicity of amine, ठीक है, एरोमेटिक अमाइन, तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाए। तो यहाँ पे सिर्फ अमाइन क्वेश्चन में पूछा गया, तो ऐसा ना समझे कि आ, सिर्फ अमाइन है, एरोमेटिक अमाइन है, ठीक है। देखिए यहाँ पे वैल्यू से मैं आपको बार बार बता रहा था कि वैल्यू से क्वेश्चन आते हैं, तो देखिए यहाँ पे सात नंबर में भी क्वेश्चन पूछा गया। इस क्वेश्चन पूछा गया है राइट ये detail notes on iodine value, ठीक है। तो यहाँ पे आपको आयोडीन वैल्यू के बारे में बताना है, जो कि काफ़ी डिटेल में आप यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो आपको सारे वैल्यू को सात नंबर के हिसाब से तैयारी करना है कि अगर आपको दो नंबर में आए तो भी आप लिख सके, दस नंबर में आए तभी भी आप लिख सके, ठीक है। और आपको सात नंबर में आए तभी भी लिख सकते हैं, क्योंकि दो दस नंबर में आएगा तो एक क्वेश्चन आएगा, उसके साथ एक और क्वेश्चन आएगा, तो आप सात नंबर के हिसाब से तैयारी करेंगे तो दोनों कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है discuss the Haworth synthesis of anthracene, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पे हॉवर्ड सिंथेसिस ऑफ एंथ्रासिन के बारे में बताना है और हॉवर्ड ही सिंथेसिस आपको फिनेंथ्रीन के बारे में बताना है। तो जितने भी हॉवर्ड सिंथेसिस है, ठीक है, जितने भी हॉवर्ड सिंथेसिस है उसे आपको डेफिनेटली कर लेना है, ठीक है। हाइड्रोकार्बन का जितने भी हॉवर्ड सिंथेसिस है वो सबको आपको करके ही जाना है, ठीक है।
इस यूनिट में जो नेफ्थलीन की यूनिट है उसमें आपको डेफिनेटली नेफ्थलीन, फिनेफ्थलीन और एंथ्रासीन और फिनेंथ्रीन ये सब जितने भी हैं तो सबका आपको हवर्ड सिंथेसिस डेफिनेटली आना चाहिए। हवर्ड सिंथेसिस एक मेथड ऑफ प्रिपरेशन है, ठीक है। तो आपको मेथड ऑफ प्रिपरेशन में आपको हवर्ड सिंथेसिस डेफिनेटली आना चाहिए। तो यहाँ पे आपको एंथ्रासिन का हवर्ड सिंथेसिस देखने को मिल जाएगा, ठीक है। और थोड़ा नीचे जाएंगे तो हवर्ड सिंथेसिस ऑफ फिनेथ्रीन के बारे में आपको यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। तो आपको ये क्वेश्चन को काफ़ी अच्छे से करना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है illustrate in detail about Baeyer's strain theory with its limitation, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बायर स्ट्रेन थ्योरी के बारे में बताना है, जो कि काफ़ी डिटेल में यहाँ पे आपको बताया गया है, ठीक है। उसके बाद से आपको यहाँ पे लिमिटेशन बताना है, जो कि यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। लिमिटेशन यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो लिमिटेशन में तीन चार पॉइंट डेफिनेटली लिखना है, जैसे कि यहाँ पे तीन चार पॉइंट लिखा गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है what do you means by fat and oil, ठीक है। तो आपको क्या समझ में आता है कि fat and oils and wax क्या होते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले तो आपको इसका डेफिनेशन लिखना है। Discuss the chemical reaction of fat oil and wax. तो यहाँ पे आपको फैट का डेफिनेशन देखने को मिल जाएगा। उसके बाद से आपको यहाँ पे केमिकल रिएक्शन देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे chemical reaction fat, oil and wax का यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, जबकि सब में एक ही पाया जाता है। यहाँ पे डेफिनेशन के बाद आपको केमिकल रिएक्शन लिखना है, ठीक है, जैसे कि यहाँ पे आपको लिखा गया है। तो इस तरह से हमारा जो सेक्शन सी है वो भी कंप्लीट होता है, ठीक है। और आज का जो पेपर था वो हम लोगों ने कंप्लीट डिस्कस किया है। अगर आपको कोई क्वेरी है तो आप हमें पूछ सकते हैं, ठीक है। आप कमेंट बॉक्स में अपना क्वेरी डाल सकते हैं। अदरवाइज़ आपको पीडीएफ का जो Password है वो आपको वीडियो में मिल गया होगा, ठीक है। और आप जाइए, आप इसे एक्सट्रैक्ट करके यूज़ कर सकते हैं पढ़ने के लिए। I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, जय हिंद।